नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों आज हम आपके लिए Nemraj Sunda से agriculture Extension को लेकर आए हैं और बहुत ही शॉर्ट में दिया हुआ है Nemraj Sunda में। इस एक ही लेक्चर में हम जितना भी दिया हुआ सारा कवर कर देंगे। इसके बाद से थोड़ा सा मैटर आपके लिए, अगर कैटेट की बात करें तो थोड़ा मैटर और चाहिए होगा एक्सटेंशन के लिए, ज़्यादा तो नहीं कह सकते, थोड़े में ही आपका काम हो जाएगा। अगर आपके पास आर के शर्मा है उससे भी आपने कंप्लीट कर लिया तो आपका agriculture Extension काफ़ी कंप्लीट हो जाएगा आपके एंट्रेंस के लिए। बाकी अगर आप कोई और तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए आपको एक्सटेंशन की कोई प्रॉपर बुक लेनी पड़ेगी। तो इसमें बहुत ही शॉर्ट में दिया हुआ है, तो चलिए शुरू करते हैं हम। और शुरू करने से पहले वीडियो को जो भी हमारे चैनल से नए जुड़ रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें और वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। agriculture Extension काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी शॉर्ट में दिया हुआ है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ें दी हुई हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दिया हुआ है एक्सटेंशन किससे लिया गया है। एक्सटेंशन दो लैटिन वर्ड से मिलकर बना है, एक्स एंड टेंसियो। तो सबसे पहले एक एक्स का मतलब होता है आउट एंड टेंसियो का मतलब होता है स्ट्रेचिंग। तो एक प्रकार से जो नॉलेज होती है उसको एक प्रकार से फैलाना ही हमारा एक्सटेंशन कहलाता है। आउट स्ट्रेचिंग करना, एक स्थान से दूसरे स्थान तक फैलाना, वो हमारा एक्सटेंशन कहलाता है। एजुकेशन क्या होता है? Production of desirable change in human behaviour through gaining desirable knowledge. तो एजुकेशन होता है हमारा डिजायरेबल चेंज, जो हमारे डिजायरेबल चेंज है जिनकी हम इच्छा रखते हैं कि हमारे जीवन में ऐसे चेंजेस हो जाएं, हमारे बिहेवियर में ऐसे चेंज हो जाएं, ह्यूमन के बिहेवियर में ऐसे चेंज हो जाएं, वो हम एजुकेशन के द्वारा पाते हैं। और कैसे पाते हैं? हम कुछ नॉलेज गेन करके या फिर नया एटीट्यूड गेन करके या फिर मेंटल मैनुअल स्किल डेवलप करके हम उसको हम बिहेवियर चेंज हम लाते हैं अपने आप में, वो हमारा कहलाता है एजुकेशन। क्लासिफिकेशन ऑफ कम्युनिकेशन अब दिया हुआ है according to the use of nature of contact. तो नेचर ऑफ कॉन्टैक्ट के आधार पर तीन तरह क्लासिफिकेशन होता है, इंडिविजुअल, ग्रुप एंड मास। तो सबसे पहला हमारा इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट मेथड। तो ये क्या होता है? Contact is face to face और पर्सन टू पर्सन। तो इसमें जो कॉन्टैक्ट होता है वो फेस टू फेस होता है, मीन्स एक व्यक्ति से दूसरा व्यक्ति करता है, इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट होता है, इसलिए एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से कॉन्टैक्ट करता है तो वो फेस टू फेस होता है। It is very effective in teaching, quantum of feedback available is very high but slow communication. तो ये इफेक्टिव होगा क्योंकि जब सिंगल सिंगल पर्सन को समझाया जाएगा, सिंगल पर्सन को टीच किया जाएगा तो वो इफेक्टिव तो होगा ही, लेकिन ये एक हमारा स्लो कम्युनिकेशन होगा क्योंकि एक बार में हम एक ही व्यक्ति को समझा पाएंगे, तो ये हमारा स्लो कम्युनिकेशन है, लेकिन इफेक्टिव कम्युनिकेशन है। जैसे फार्म एंड होम विजिट, जैसे इसका एग्जाम्पल पूछा जाता है कि फार्म एंड होम विजिट कौन सा कॉन्टैक्ट मेथड है। पर्सनल कॉन्टैक्ट हो गया, टेलीफोन कॉल नंबर हो गया, ऑफिस कॉल हो गया, पर्सनल लेटर हो गया एंड रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन हो गया। तो ये सब हमारे इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट मेथड में आते हैं। नेक्स्ट हमारा ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड, तो a group of two to thirty person, तो दो से तीस व्यक्तियों का ग्रुप जो बनाकर हम डिस्कस करते हैं कोई चीज़ को, वो हमारा ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड कहलाता है। Group is usually form around common interest, तो जो ग्रुप बनाया जाता है वो उनमें देखा जाता है, सिमिलरिटी देखी जाती है कि सबका जो इंटरेस्ट है उस फील्ड में हो, जो चीज़ समझाने जा रहे हैं, जो चीज़ बताई जा रही है उसमें उन सभी का इंटरेस्ट हो, इस तरह से एक ग्रुप बनाया जाता है। फेस टू फेस कांटेक्ट इसमें भी होता है, जैसे हमारा सिंपोजियम हो गया, डिस्कशन हो गया, लेक्चर हो गया, टूर हो गया, फील्ड डेज हो गया, मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन हो गया, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन, कॉन्फ्रेंस हो गया, स्कूल्स हो गया और सेमिनार्स हो गया, ये हमारा ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड में आते हैं। इसके बाद आता है मास कॉन्टैक्ट मेथड। तो इसमें क्या होता है कि मोर देन थर्टी परसेंट, जब तीस व्यक्तियों से ज़्यादा का एक ग्रुप बना के उनको हम डिस्कस करते हैं तो वो हमारा मास कॉन्टैक्ट मेथड कहलाता है। It is more useful for making people aware of a new agriculture technology quickly. तो जैसे कोई नई agriculture टेक्नोलॉजी आई तो उसको जल्दी से हमें स्प्रेड करना है किसानों के बीच में, तो हम क्या करते हैं, एक साथ ग्रुप बनाते हैं, एक साथ बहुत सारे व्यक्तियों को इकट्ठा करते हैं और उनको एक ही बार में सारी बातें बता देते हैं कि ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी आई है और ऐसी टेक्नोलॉजी को यूज करके आप ज़्यादा प्रोडक्शन ले सकते हैं या ऐसा कर सकते हैं। तो इस तरह जब हम यूज करते हैं तो वो हमारा मास कॉन्टैक्ट मेथड कहलाता है और ये एक क्विक मेथड है। जैसे हमारा बुलेटिन्स हो गया, लीफलेट हो गया, बुकलेट हो गया, फोल्डर में भी हम क्या करते हैं कि अपना जो भी टेक्नोलॉजी है उसको हमने निकाल दिया और न्यूज़पेपर में हमने निकाल दिया, न्यूज़पेपर जैसे किसानों घर गया उन्होंने पढ़ा तो उन तक ये बात पहुंच जाती है। तो इस तरह के जो हम यूज करते हैं मेथड वो हमारा मास कॉन्टैक्ट मेथड कहलाता है। जैसे newspaper, journal, magazine, exhibition, television, radio, fairs, poster, cinema, drama and songs. तो ये सब हमारे मास कॉन्टैक्ट मेथड हैं। इनके एग्जाम्पल पूछे जाते हैं कि कौन किसके अंतर्गत आता है, तो ये आपको याद होना चाहिए। अब है हमारे important project and associated person, means जो प्रोजेक्ट हैं किसने चलाए और किस ईयर में चलाए गए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूरी टेबल से आपको एक से दो क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर मिलेंगे आपको। तो सबसे पहला गुड़गांव प्रोजेक्ट जो चलाया था एफ एल ब्रायने ने उन्नीस सौ बीस में। फिर है शांति निकेतन रविन्द्रनाथ टैगोर ने उन्नीस सौ इक्कीस में, रूरल रिकॉन्स्ट्रक्शन डेनियल हैमिल्टन ने, मार्थंडम प्रोजेक्ट स्पेंसर हैच ने 1921 में, सेवाग्राम एम के गांधी या मोहनदास करमचंद गांधी ने उन्नीस सौ उनतीस में, Etawah pilot project Albert Mayer ने 1948 में, नीलोखेरी एक्सपेरिमेंट एस के डे ने, मजदूर मंजिल एस के डे ने उन्नीस सौ सैंतालीस में, फिरका डेवलपमेंट टी प्रकाशन ने 1946 में, कम्युनिटी डेवलपमेंट एस के डे ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में, नेशनल एक्सटेंशन सर्विस 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में स्टार्ट हुआ, Indian village scheme S N Gupta ने स्टार्ट किया, young farmer association P Deshmukh ने स्टार्ट किया। फादर ऑफ एक्सटेंशन जो है लीगन्स कहलाते हैं वर्ल्ड में, और अगर बात करें इंडिया की तो डॉक्टर के एन सिंह को माना जाता है। नेक्स्ट है national demonstration scheme Kalwar and Subramaniam ने स्टार्ट किया था। Model village given by, model village का जो कॉन्सेप्ट था वो हैमिल्टन ने दिया था 1903 में। I A D P intensive agriculture district programme 1960 में स्टार्ट हुआ। I A A P intensive agriculture area programme 1964 में स्टार्ट हुआ। एच वाई वी या हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम उन्नीस सौ में हुआ था। ग्रीन रिवोल्यूशन उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में हुई थी। डी पी ए पी या जिसे हम कह सकते हैं ड्रॉट प्रोन एरिया प्रोग्राम 1970 में स्टार्ट हुआ था। T N V training and visit system या प्रोग्राम 1974 में डेनियल बेनोर ने स्टार्ट किया था। सी ए डी पी उन्नीस सौ चौहत्तर में, I R D P उन्नीस सौ उन्यासी में इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम, फिर I R D P, TRYSEM, DWACRA, सीतरा, E T C merge, तो इन सबको क्या किया गया था, मर्ज कर दिया गया था। वो किसके अंतर्गत, एस जी एस वाई के अंतर्गत उन्नीस सौ निन्यानवे में। नेक्स्ट है लैब टू लैंड प्रोग्राम, तो ये स्टार्ट हुआ था एक जून उन्नीस सौ उन्यासी को। इस्टेब्लिशमेंट ऑफ मैनेज, मैनेज जो है हैदराबाद में सिचुएटेड है, उन्नीस सौ छियासी में इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। नेशनलाइजेशन ऑफ BANK उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। Extension is a two way flow of message, तो एक्सटेंशन जो है वो टू वे कम्युनिकेशन प्रोसेस है। Programme known as package programme, तो कौन सा प्रोग्राम है जो पैकेज प्रोग्राम के नाम से जाना जाता है, वो है I A D P. Concept of demonstration, demonstration का कॉन्सेप्ट दिया था डॉक्टर सी मैन के नैप ने। तो ये जो टेबल है पूरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद होने चाहिए किस सन में स्टार्ट हुआ और किसने स्टार्ट किया, कौन रिलेटेड है। इससे दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेंगे। इम्पोर्टेंट टेबल है ये। तो चलिए अब है हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं। National rural employment guarantee scheme started in, तो जो national rural employment guarantee scheme थी वो फरवरी 2006 में स्टार्ट हुई थी। नेक्स्ट है the role of extension education in India is performed by state agriculture universities. तो जो एक्सटेंशन एजुकेशन का रोल है, जो स्प्रेड है, तो वो हमारा स्टेट agriculture यूनिवर्सिटीज़ के अंतर्गत होता है। The person acting as a connecting link between higher department official and farming community known as village extension worker. तो हायर जो डिपार्टमेंट होते हैं वहाँ से मान लीजिए डिपार्टमेंट से कोई टेक्नोलॉजी आई या कोई बात किसानों तक पहुँचानी है, कोई स्कीम किसानों तक पहुँचानी है, तो जो हायर सोसाइटी हो गई, हायर डिपार्टमेंट हो गया और जो फार्मर्स हो गए, उनके बीच की जो लिंक होती है, मीन्स जो टेक्नोलॉजी को या फिर स्कीम को ट्रांसफ़र करते हैं इधर से उधर, वो क्या कहलाते हैं, village extension worker. A demonstration which shows the value और worth of a new practice is result demonstration. तो रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन का मेन फीचर क्या होता है कि ये जो है कोई डिमॉन्स्ट्रेशन होता है या कोई प्रोग्राम होता है उसकी वैल्यू को शो करता है, उसकी योग्यता को शो करता है, मीन्स ये उसके रिजल्ट को शो करता है, रिजल्ट पर बेस्ड होता है। इसको कोई भी मतलब नहीं होता कि कैसे उसको हम लागू कर रहे हैं, कैसे क्या कर रहे हैं, उसको रिजल्ट पे बेस्ड होता है, तो वो हमारा कहलाता है result demonstration. A process of initiating a conscious conscious and purposeful action is called as motivation. तो एक पर्पसफुल एक्शन जब हम कोई लेते हैं, इनिशिएट करते हैं, वो हमारा मोटिवेशन कहलाता है। Agriculture extension worker is a messenger man. तो agriculture Extension वर्कर जो है वो एक मैसेंजर मैन होता है। ये भी क्या करता है कि किसानों तक नई नई चीज़ों को पहुंचाता है, इसलिए हमारा मैसेंजर कहलाता है। एक्सटेंशन टीचिंग इज हॉरिजॉन्टल. तो एक्सटेंशन टीचिंग जो होती है वो हॉरिजॉन्टल वे पर बेस्ड होती है। इंस्टीट्यूशनलाइज्ड, क्रोनोलॉजिकली ग्रेडेड एंड, शायद यहाँ कुछ गलत लिखा है, ये पता नहीं क्या लिखा है, चलिए इसको छोड़ देते हैं। तो institutionalise, chronologically graded and structured education system is, तो आप सभी समझ सकते हैं जो कि क्रोनोलॉजिकल बेस है, क्रोनोलॉजी पे बेस है, इंस्टीट्यूशन में पढ़ाई होती है, तो हमारा कहलाता है formal education. Sensory situation is more in interpersonal communication. तो जो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन होता है वो सेंसरी सिचुएशन पर बेस्ड होता है। ओवर एडॉप्शन में due to the insufficient knowledge. तो कभी-कभी क्या होता है ओवर एडॉप्शन भी हो जाता है इनसफिशियंट नॉलेज की वजह से, नॉलेज की कमी की वजह से। तो यहाँ जैसे ये वाला क्वेश्चन था कि हमारा इंस्टीट्यूट जो इंस्टीट्यूशन में होती है हमारी पढ़ाई, वो हमारी फॉर्मल एजुकेशन होती है। तो जैसे हम लोग एक्सटेंशन एजुकेशन की बात करें या हम किसानों को कुछ समाज समझाते हैं तो वो हमारा इनफॉर्मल एजुकेशन है, क्योंकि उसमें हम कोई भी इंस्टीट्यूशन में नहीं जाते हैं। हम किसानों को नहीं कहते हैं कि आप यहाँ आके पढ़िए, नौ से पाँच यहाँ आके आप पढ़िए और आपको ये सिलेबस दिया गया इसको पढ़िए। हम उनकी नीड के अनुसार उनको समझाते हैं, वहीं पर समझाते हैं, इसलिए वो हमारा इनफॉर्मल एजुकेशन कहलाता है। Farm management is an introjarm science. तो फार्म मैनेजमेंट हमारा इंट्रोजार्म साइंस है। Farmers obtain short term loans from central cooperative bank. तो जो किसान होते हैं वो अपने लिए शॉर्ट टर्म लोन्स कहाँ से लेते हैं? सेंट्रल कोऑपरेटिव BANK से। The most effective approach for personal contact is telephone calls. तो आजकल सभी लोग जानते हैं कि जो पर्सनल अप्रोच के लिए, पर्सनल कॉन्टैक्ट के लिए सबसे अच्छा जो मेथड है वो हमारा टेलीफोन कॉल्स है। जब टेलीफोन्स नहीं थे तब हम लेटर्स वगैरह का यूज करते थे, फैक्स वगैरह का यूज करते थे, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है।
The accepted way of eating, meeting, folk, wooing, training and young supporting the ages E T C are called as customs. Means ये एक प्रकार से कस्टम कहलाते हैं, जो कि नए नए तरीकों को सीखना, कैसे खाना है, कैसे हमको मीटिंग करनी है, कैसे हमें ट्रेनिंग करनी है, तो ये सब हमारा कस्टम्स कहलाता है। Which is audio visual apps, तो पपेट शो हमारा ऑडियो विजुअल ऐप्स है, क्योंकि इसमें क्या करते हैं कि हम विजुअल भी देखते हैं, जो पपेट शो होते हैं उनमें विजुअल भी देखते हैं और आवाज़ें भी सुनते हैं, तो वो हमारा ऑडियो विजुअल एड्स है। The most influence type of demonstration is method demonstration. तो मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन जो है वो किसी प्रोग्राम के मेथड पर बेस्ड होता है, ना कि रिजल्ट पर। Training and visit system was first introduced in the state of Rajasthan. तो टी एंड वी सिस्टम सबसे पहले राजस्थान स्टेट में लागू किया गया था। The constitutional seventy third amendment act 1992 come in force to provide constitutional status of Panchayati Raj system in the year of 1993। तो पंचायती राज सिस्टम के लिए जो तिहत्तरवें संविधान में इसको लागू किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। Which one is a non formal education, तो agriculture Extension एजुकेशन जो है वो एक हमारी नॉन फॉर्मल एजुकेशन, और क्यों है ये अभी हमने आपको पहले बताया था, क्योंकि इसमें कोई भी पाबंदी नहीं होती कि आपको स्कूल जाना है, वहाँ जाके आपको नौ से पाँच तक पढ़ाई करनी है, ड्रेस पहन कर आना है, तो ऐसा कुछ इसमें पाबंदियाँ नहीं होती, इसलिए हमारा नॉन फॉर्मल एजुकेशन कहलाता है। The two important principle of extension education are participation and leadership. तो जो दो मेन प्रिंसिपल होते हैं एक्सटेंशन एजुकेशन के, वो होते हैं पार्टिसिपेशन करना और लीडरशिप। वो किसी को लीडरशिप दिखाना होता है तभी वो हमारा सक्सेसफुल हो सकता है। Cooperative societies based institution for socio economic growth of villagers. तो जो कोऑपरेटिव सोसाइटी होती हैं वो हमारी सोशियो इकोनॉमिक, सोशल और इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए यूज होती हैं किसानों के। कैटेगरीज ऑफ न्यू इनोवेशन या एडॉप्टर्स की जो कैटेगरीज होती हैं, तो इनोवेटर्स जो होते हैं वो एडॉप्ट इमीडिएट, तुरंत एडॉप्ट कर लेते हैं और 2.5% ऑफ टोटल पॉपुलेशन के होते हैं। टोटल जो एडॉप्टर्स होते हैं उनमें सिर्फ ढाई परसेंट इनका परसेंट होता है। अर्ली एडॉप्टर जो है thirty thirteen point five percent होते हैं और लिगार्ड जो है सिक्सटीन परसेंट होते हैं और ये सबसे लास्ट में अडॉप्ट करते हैं। तो दोस्तों ये आज का हमारा एक्सटेंशन का पार्ट था Nemraj Sunda से, और बस इतना ही दिया हुआ है। हमने इसके पहले भी एक्सटेंशन के काफ़ी पार्ट डाले हुए हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आर के शर्मा की बुक से थे, तो उनसे भी कंसल्ट कीजिए और हम और भी अभी लेक्चर लेकर आएंगे। तो चलिए दोस्तों, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छे से आप पढ़ाई करते रहिए। धन्यवाद।